गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे GCS Glasgow coma scale के बारे में। इसका हम Live Demonstration भी देखेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कोई भी नया वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए आगे चलते हैं। GCS एक स्केल होता है जो इनिशियली brain trauma वाले पेशेंट में यूज़ किया गया था, लेकिन इसे हम ICU में भी यूज़ करते हैं एक लेवल ऑफ consciousness देखने के लिए। इस स्केल की खोज दो न्यूरोसर्जन that is Brian Genetti और ग्राहम टेस्डेल ने की थी इन 1974। ये दोनों प्रोफेसर ग्लासगो यूनिवर्सिटी के थे, इसलिए इसका नाम Glasgow coma scale पड़ा। अब इस स्कोर को याद कैसे रखें, इसमें के क्या क्या कंपोनेंट होते हैं हम जानते हैं। इसके तीन कंपोनेंट होते हैं। कौन-कौन से? आपने देखा होगा इंडिया में जब भी चुनाव होता है अपोजिशन पार्टी हमेशा ईवीएम को कोसती है कि ईवीएम में ये गड़बड़ी हुई, ईवीएम में वो गड़बड़ी हुई। तो ईवीएम क्या होता है? Electronic voting machine. इसी से हम याद कर सकते हैं। इसमें तीन कंपोनेंट होते हैं, ई, वी और एम। ई होता है eyes opening, V for verbal, M for motor. इसके स्कोर कैसे करते हैं हम लोग? सबसे पहले तो किसमें कितने स्कोर होते हैं, इसका निमोनिक है, जैसे आइस, आइस हम क्या लगाते हैं? चश्मा, चश्मा लगाते हैं, इससे आइस कितनी जाती है? 4। तो आई ओपनिंग के लिए 4 कंपोनेंट होते हैं। वर्बल, वी, वी कैसा दिखता है? रोमन लेटर 5 जैसे दिखता है। इसमें 5 कंपोनेंट होते हैं। एक में 4 हो गए, एक में 5 हो गए, मोटर में 6 होते हैं। टोटल स्कोर 15 होते हैं। अगर कोई brain trauma का पेशेंट है तो इससे हम माइनर, मॉडरेट और सीवियर इंजरी का पता कर सकते हैं। Minor injury 13 to 15 score, moderate injury 9 to 12 और सीवियर इंजरी लेस देन 8। ओके, इसको करने से पहले हमें ध्यान रखना चाहिए कि पेशेंट सेडेटेड नहीं होना चाहिए और पेशेंट को muscle relaxant that is paralytic agent नहीं होने चाहिए। अगर किसी पेशेंट को हम स्कोर नहीं दे पा रहे हैं या कोई चीज़ चेक नहीं कर पा रहे हैं तो उसको हम लोग लिखते हैं नॉन टेस्टेबल, एन टी। जैसे पेशेंट इंटूबेटेड है, उसका वर्बल हम चेक नहीं कर सकते, उसमें लिखते हैं वी एन टी। अगर पेशेंट को फेशियल ट्रॉमा है, उसकी आइज़ को निकाल लिया गया है, इन्यूक्लिएशन हो गया है, ऐसे में लिखेंगे ई एन टी। अगर पेशेंट हेमीप्लीजिया का है, पैराप्लीजिया का है, उसमें मोटर रेस्पॉन्स चेक नहीं कर सकते, उसको हम लिखते हैं एम एन टी। चलिए अब इसका Live Demonstration देखते हैं। पहले हम चेक करेंगे आई रिस्पॉन्स, ई फोर। ई फोर में आप देख सकते हैं कि सब्जेक्ट के आंखें खुली हुई हैं, इसमें होता है स्पॉन्टेनियस आई मूवमेंट।
अनीश, हाँ, आप देख सकते हैं कि वर्बल रिस्पॉन्स पे आई ओपनिंग होती है। अब चेक करेंगे ई टू। अनीश, पेन देने पर आंखें खुल गई, इसका मतलब ये हो गया ई टू। अब हम चेक करेंगे ई वन। पहले मैं नाम से पुकारूंगा अनीश, आंखें नहीं खोलें, फिर मैं पेन दूंगा। आप देख सकते हैं पेन पे भी आई रिस्पॉन्स नहीं है। अब हम चेक करेंगे वर्बल रिस्पॉन्स। वी फाइव, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अनीस है।
ओके, अब हम चेक करेंगे वी फोर। अनीश कहाँ पर हो?
घर पर।
ओके, अब हम चेक करेंगे वी थ्री। अनीश कहाँ से आए हो?
पानी चाहिए।
अब हम चेक करेंगे वी टू। अनीश,
हम्म हम्म
अनीश, ओके, अब हम चेक करेंगे वी वन।
हम्म।
अनीश, अनीश। तो इस तरह से होता है वर्बल रिस्पॉन्स। अब हम चेक करेंगे मोटर रिस्पॉन्स। अनीश अपना हाथ उठाओ, ये वाला, वो वाला हाथ उठाओ। अब हम चेक करेंगे एम फाइव। एम फाइव में अपना हाथ उठाओ, फिर हम थोड़ा पेनफुल स्टिमुलस देंगे। हाथ उठाओ। ओके, अब हम चेक करेंगे एम फोर। अनीश हाथ उठाओ, फिर हम पेन देंगे थोड़ा सा। आप देख सकते हैं कि फ्लेक्शन मूवमेंट होता है। अब देखेंगे एम थ्री। अनीश हाथ उठाओ, फिर हम पेनफुल स्टिमुलस देंगे। आप देख सकते हैं कि इसमें आर्म का internal rotation, flexion at elbow, flexion at wrist and पैर में देख सकते हैं पैर एक्सटेंड रहेंगे। एम टू। अनीश हाथ उठाइए, कोई वर्बल कमांड नहीं है। पेन देने पर आप देख सकते हैं ये डीसेरिब्रेट पोस्चर बोलते हैं। इसमें आर्म अंदर की तरफ चले जाएंगे, इधर एल्बो पे एक्सटेंशन होगा, लोअर लिम्ब पर भी एक्सटेंसर। अब हम चेक करेंगे एम वन। अनीश हाथ उठाइए, कोई मूवमेंट नहीं है।
पेन देने पर भी कोई मूवमेंट नहीं है। ये हमारा एम वन हो जाता है। Thank you friends, special thank to mister Anish जो कि इस वीडियो के लिए सब्जेक्ट बने। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन को दबाइए जिससे आपसे इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन मिस ना हो। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। Thank you very much.